सचमता परिक्षा के वरोध में बिहार के सभी नियोजित सिक्षक एक जूट है वो किसी बेस्तिती में सचमता परिक्षा में शामिल होने को एक चुक नहीं है इन सिक्षकों द्वारा परिक्षा के वरोध में मशाल जलूस निकाल कर प्रदेशन किया जा रहा है विभाक सस्तर से कारवाई की करी चेतावनी के बावजूद सिख्षक मूर में हैं और अंदोलन को वापस लेने का नहीं सोच रहे हैं इधर सीता मड़ी जिले में सचंता परिक्षा के वरोधियों को डियो चन्नत कर कारवाई का डंडा चलाने लगे हैं डियो प्रमोत कुमार साहून को सोचल मीडिया से यह खबर मिली है कि जिले के सभी नियोजित सिख्षक 13 फरवरी को पटना में विधान सभा का गेराव कर रहे हैं डियो ने कहा है कि ऐसे धर्ना और प्रदर्शन वाले कारिक्रम में सिख्षकों के शामिल होने की मंत्रा से यह सपस्ट होता है कि विध्याले में सिख्षन कारे को बाधित करने की कोशश की जा रही है ऐसे वें डियो ने कहा है कि संबंदित सिख्षकों द्वारा अन्य सिख्षकों को भी धर्ना और प्रदर्शन में कारिक्रम में शामिल होने को उकसाया जा रहा है सिक्षकों के घेराओ कारिक्रम को लेकर डियो काफी गंभीर है उन्होंने कहा है कि यह कृत्ति किसी पस्थेती से स्विकार नहीं है साथ ही अकारिशाली सिक्षक के आदेश आचरन के प्रतिकूल है जिन सिक्षकों के वेतन भुकतान पर रोक लगा कर उन्हें पूचा गया है उनमें डुम्रा प्रकंड के विकास कुमार, पवन कुमार, विपिन कुमार, महफूज आलम, श्याम कुमार सिंग, अर्वंद कुमार, रीगा प्रकंड के आमोद मधुकर, राजीश कुमार और कई लोग शामिल है जी हाँ इनके साथ हैं साकेत कुमार और नवीन कुमार प्रिकास कुमार और राम्ज कुमार समीत अने लूक शामिल है ऐसे मी नियोजित सिक्षक लगतार सचमता परिक्षा का विरोध कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि हम इस परिक्षा में नहीं बाठेंगे हमें ऐसे ही राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया जाए लेकिन अब ऐसे सिक्षक जो की इन बातों को छोड़ कर धर्ना प्रदिर्शन में सामिल हुए हैं वधान सवा का घेराओ किये हैं उनसे पूस्तार जारी रहेगा और पूस्तार तक वेतन बंद रहेगी जी हाँ वेतन नहीं देने का जो फैसला है वो लिया गया है ऐसे ही तमाम अब्रेट्स के लिए बने रहें NBC24 पर अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें यूट्यूब पर देख रहे हैं झाल